तो जैसा कि आप न्यूज़ इसमें देख सकते हैं वीडियो में कि आज CITS का ADMIT CARD download होना स्टार्ट हो गया है, जो CITS यानी CTI के लिए आपका एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है 16 और 17 सितंबर को, उसका ADMIT CARD आ चुका है। तो उसको कैसे डाउनलोड करना है वीडियो में आप देखेंगे। सबसे पहले आपको ओपन करना है अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम, या आप अगर लैपटॉप पे हैं तो वहाँ पे भी ब्राउज़र ओपन करिए और यहाँ पे आपको टाइप करना है Nimi online. Nimi online admission dot in website जो ओपन होगी, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए होम पेज आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है इस पोर्शन पे फॉर लॉगिन क्लिक here. यहाँ पे हम लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते टाइम देखिए आपसे पूछा जाएगा आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर। जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपने फॉर्म भरते टाइम फिल किया हुआ है, यहाँ पे आप देख लीजिए, वो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर यहाँ पे डालकर यहाँ पे आपको फिल करनी है ईमेल आईडी और यहाँ पे मोबाइल नंबर। साथ ही आप ये कैप्चा कोड यहाँ पे जो आपको एबव कोड दिया हुआ है इसको टाइप करने के बाद आप लॉगिन पे क्लिक करके अपना ADMIT CARD या एप्लीकेशन का स्टेटस देख सकते हैं। आप जब ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का एक पेज ओपन होगा। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं या आपने जो फॉर्म्स भरे हैं वो सारी डिटेल यहाँ पे दी हुई है आपको। Hall ticket download यहाँ आपका लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे कोई भी टिक नहीं। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं एक लिंक आपको मिलेगा, download hall ticket for CITS 2020 online exam. तो यहाँ से आप क्लिक करके हॉल टिकट को डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरह से एक पीडीएफ फाइल आपकी डाउनलोड हो जाएगी, जिसमें आप देख सकते हैं कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ पे है। इसको आप सेव कर सकते हैं। इस तरह से कोई भी एक फोल्डर आप चूज करके वहाँ पे इसको सेव कर सकते हैं। ये सेव हो गया। यहाँ पे अपना एग्जामिनेशन सेंटर्स देख सकते हैं कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ पर है। जैसा कि ये गोमती नगर लखनऊ दिखा रहा है 16 तारीख को 3 बजे से 5 बजे, और रिपोर्टिंग टाइम आपका 45 मिनट पहले होगा, 15 मिनट पहले गेट्स क्लोज कर दिए जाएंगे। इसी में एग्जामिनेशन देने के बाद आप ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको और सारी चॉइसेस मिलेंगी। बाद में आप फिर इसी वेबसाइट पे लॉगिन करके एडमिशन के टाइम पे अपनी चॉइसेस फिल कर सकते हैं। जो काउंसलिंग फ़ीस होगी वो सारी चीज़ें आप इसी वेबसाइट पे भर पाएंगे, जो कि है निमी ऑनलाइन आपका वेबसाइट। तो ये वीडियो आशा करते हैं आपको हेल्पफुल रही होगी। आप अपना ADMIT CARD इजीली इससे डाउनलोड कर सकते हैं। और अभी वन वीक का टाइम है तो आपको अभी लग जाना चाहिए। इस वन वीक में आप जितना पढ़ लेंगे वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है, क्योंकि जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं वहाँ पे एक एक नंबर से आपकी मेरिट पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। आपकी जो चॉइस होगी, कॉलेज की जो एन एस टी आई या जो भी आप लेना चाहेंगे वो आपके नंबर्स उसमें बहुत मैटर करेंगे। तो अभी भी टाइम है, आप अपना जो ट्रेड सब्जेक्ट है वो और जो भी जी एस जी के या रीजनिंग है, मैथमेटिक्स है, उसको आप तैयार कर, कर डालिए। इस चैनल पे भी आपको हेल्प मिल सकती है, बहुत सारे ट्रेड की वीडियो आपको इस पे मिल जाएंगे, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। सिलेबस का वीडियो भी इस चैनल पर है जो हमने थंबनेल में दे दिया है, उससे आप सिलेबस भी चेक कर सकते हैं क्या क्या आएगा और अपनी तैयारी कर सकते हैं अच्छे से।